पूर्णिया नगर निगम का चुनावी सरगर्मी अब तेज होने लगा है। मेयर, डिप्टी मेयर और वार्ड पार्षद का चुनाव होना है। इसको लेकर के जितने भी उम्मीदवार हैं वो अपने अपने तरीके से लोगों में अपनी बातें रख रहे हैं। पूर्णिया के नेवालाल चौक के समीप के रहने वाले एक युवा उम्मीदवार हैं मनी दास, उन्होंने भी अपना मुद्दा लोगों के बीच रखा है और आपको खास तौर से हम यहाँ दिखाना चाहेंगे। ये देखिए, जो यहाँ शहर के गणमान्य लोग मौजूद हैं, ये तमाम लोग इनकी बातों को सुनने के लिए यहाँ आए हुए थे और इन लोगों ने इन लोगों ने सुना है और इन्होंने खास तौर से भी बताया है कि इनका चुनावी मुद्दा क्या है, इन लोगों को बताया है। लेकिन हम चाहते हैं कि आप भी इनके चुनावी मुद्दा को जानें, इनका चुनावी मुद्दा क्या है, चूँकि ये मेयर का चुनाव लड़ना चाहते हैं तो इसके लिए इनके पास एबिलिटी क्या है, इस शहर के डेवलपमेंट के लिए इसके पास विज़न क्या है, ये हम जानना चाहते हैं। आइए मनी जी, आपने अभी लोगों से बातचीत बातचीत की है और लोगों को बताया है, आपने कहा कि आप चुनाव लड़ना चाहते हैं, लोगों की क्या राय है, लोगों ने क्या कुछ कहा? आप जब आपने कहा कि हमें चुनाव लड़ना चाहिए या नहीं, तो लोगों का जो राय है, जो प्रतिक्रिया आई, वो क्या आई?
जी जी जी। जी जी। जी, हम जो आज ये बैठक रखे थे, लगभग बीस ठो बात से व्यक्ति को बुलाए हैं, दो दो व्यक्ति करके आए हुए हैं और सभी व्यक्ति से हम राय लेना चाह रहे थे कि हम भी मेयर का चुनाव लड़ना चाहते हैं। और उनसे जब यह पूछे तो वह बोले निश्चित चुनाव लड़िए और हम लोग साथ हैं और आप भी अभी यहाँ पे उपस्थित हैं, आप भी हमारे बीच जो बैठे हुए हैं उन लोग से भी राय ले लीजिएगा कि सही बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं हम। और मेरा चुनाव लड़ने का मकसद है कि कोई मिशन के तहत चुनाव हम लड़ रहे हैं। आज जो नगर निगम का चुनाव हम मेयर का लड़ रहे हैं, कोई मिशन के तहत लड़ रहे हैं। जिस तरह आज मिशन गंगा के तहत प्रधानमंत्री जो है हमारे देश के जो भाई बहन अभी जो यूक्रेन में फंसे हुए थे उसको निकालने का काम कर रहे थे, ठीक उसी मिशन के तहत हम नगर निगम में जितने भी समस्या है उसका निदान करेंगे।
इस, इसका कोई विजन क्या है आपके पास कि ऐसा कुछ तरीका है जो
जी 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 जी। हम 10 साल नगर निगम का बना हुआ हो गया, 10 साल से क्षेत्र का मुआयना ही कर रहे हैं घूम घूम कर। आज हमसे आप सवाल जवाब कर लीजिए, पूछ लीजिए कि कहाँ पे रोड गड्ढा है, कहाँ का लाइट खराब है, कहाँ पे स्विच लगा हुआ है कि नहीं खुला हुआ है, हम टोटल बात बता देंगे।
अच्छा ठीक है, आपसे आप आपसे मेरा सवाल ये है कि नगर निगम में आपकी नज़र में क्या क्या समस्याएं हैं नगर निगम क्षेत्र में?
जी, समस्या तो अनगिनत है। शहर में रोड की समस्या, नाला की समस्या, बिजली की समस्या, रोड बनी हुई है तो उस पर जो है पोल अभी तक गड़ा हुआ है, पोल अभी तक हटा हुआ नहीं है, जो उदाहरण रजनी चौक से लाइन बाजार जाने वाली रोड में भी देख सकते हैं, वह समस्या। भूमिहीनों को, भूमिहीनों को जो है ज़मीन देने की बात हुई थी, उसमें भी हम लड़े थे 2016 में, और 2800 व्यक्तियों का सूची बना था कि शहर में 2800 व्यक्तियों को जो है ज़मीन मुहैया कराया जाएगा, और आज तक उन लोगों को नहीं मिला।
अतिक्रमण की क्या स्थिति है?
अतिक्रमण की बहुत बुरा स्थिति है, सोची समझी साजिश है। आज आप 2010 से अतिक्रमण को जेसीबी से हटाया जा रहा है। क्या जेसीबी में आदमी मजदूर नहीं लगता है? क्या ईंधन का उपयोग उसमें नहीं होता है? क्या कर्मचारी उसमें नहीं रहते हैं बहाल? उसको इधर से तोड़ते हैं और फिर आखिर वह छोड़ देते हैं, तब तो फिर वहाँ बन जाता है।
चलिए, इतनी सारी तो समस्याएँ आप गिना रहे हैं कि सड़क की समस्या है, आ, क्या कहते हैं, नाली की समस्या है, इसके अलावा आपने बहुत सारी समस्याओं को गिनाया।
समस्या है। जी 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 जी, हम उसी एम पे आ रहे थे।
क्या बेरोजगारी भी समस्या है?
आपने सवाल किया कि क्या क्या समस्या है, तब हम गिना रहे थे। मेरा एम है पहला, अगर हमको पब्लिक का साथ मिला, जनता का साथ मिला, माँ बहन भाई दादा दादी सभी का अगर सहयोग मिला और मेयर हम बनते हैं, तो पहला उद्देश्य मेरा है पूर्णिया नगर निगम में एक साल यानी बारह महीना के अंदर दस हज़ार व्यक्ति को रोजगार देंगे। रोजगार का हम मास्टर प्लान बना चुके हैं, रखे हुए भी हैं, और हम इसको फ्लैश नहीं करना चाहते हैं, इसलिए कि और भी उम्मीदवार लड़ रहे हैं धन बल से, और हम उसके सामने कुछ नहीं, जीरो पे आउट हैं। बस सबका दुआ और आशीर्वाद है। अगर इसको हम फ्लैश करते हैं तो दूसरे व्यक्ति हमारे इस अभियान को लूट लेंगे और फिर उसके बाद वह अपना अथी देने लगे कि हम करेंगे हम करेंगे, इसलिए इसको हम फ्लैश अभी नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, उसके जगह पे दावा है, हाँ दावा है, और उसके लिए हम सबूत भी देंगे और लिखित में देंगे।
लेकिन दा, दावा तो आपका है कि
अगर हम दस हज़ार व्यक्ति को एक साल में रोज़गार नहीं देते हैं, यानी पाँच साल में पचास हज़ार व्यक्ति को रोज़गार नहीं देते हैं, सिर्फ उदाहरण के लिए हमसे एक साल का ही ले लीजिए, अगर बारह महीना तक में अगर दस हज़ार को व्यक्ति रोज़गार नहीं देते तो तेरहवां महीना हम इस्तीफा दे देंगे।
क्या गारंटी है आपका तेरे में इस्तीफा देंगे आप?
हम लिखित में देंगे हज़ार के स्टाम्प पे, हम स्टाम्प पे मंगाए हैं सर, यहाँ देख लीजिए, हम इसके लिखित में भी देंगे, हम स्टाम्प भी लाए हुए हैं और इस पर हम लिखित में भी देंगे, इसका आप देख लीजिए।
इस इस पर क्या लिखेंगे आप?
हम इसमें कुछ नहीं लिखेंगे, ब्लैंक रहेगा और मुद्दा यही रहेगा ऊपर में, अगर हम अपने काम में नहीं खरा उतरेंगे तो हम इस पद से इस्तीफा दे देंगे और इधर से जितने भी हैं इसमें प्रत्येक वार्ड से दो व्यक्ति का तीन व्यक्ति का सिग्नेचर करवा देंगे। और जिस समय बोलेंगे कि सही में मनी तुम अपने काम पे खरा नहीं उतरा, तुम इस योग्य नहीं है, इस लायक नहीं हो, तो हम इस्तीफा दे देंगे।
तो इसका क्या गारंटी है? आप इसको पे साइन करा लेंगे, अपने घर में रख देंगे, बाद में निकालेंगे ही नहीं तो?
नहीं, यह पब्लिक, हम यह पब्लिक के बीच दे देंगे। नॉमिनेशन जैसे मैं कराऊंगा यह पब्लिक को दे दूंगा, मेरे पास नहीं रहेगा, यह पब्लिक के बीच दे देंगे और पब्लिक के पास ही रहेगा।
अच्छा तो पब्लिक को ऐसा लगे कि जिन्होंने जो वादा किया था वो काम नहीं हुआ तो इस्तीफा मांग सकता है आप दे देंगे खुशी खुशी।
जी जी। जी जी जी। जी एकदम खुशी खुशी दे देंगे। जब हम खड़े नहीं उतरे अपने बात पर तो क्यों नहीं देंगे?
लेकिन अगर अच्छा ठीक है, अगर आप काम जो वादा कर रहे हैं वो उस पर खड़े आप नहीं उतरे, इस्तीफा दे देंगे तो नगर निगम को आप फिर से एक बार तो चुनाव में धकेल देंगे तब आप।
जी जी। जी जी जी। देखिए, बात तो कहना सही है सर आपका। एक वार्ड सदस्य का चुनाव में भी राजस्व का खर्च होता है, बहुत से व्यक्तियों का बहाल किया जाता है, उसके लिए बहुत खर्च भी है और परेशानी भी है। तो मैं पूरा दृढ़ संकल्प और विश्वास दिलाता हूँ कि मैं ऐसा नौबत आने नहीं दूंगा, मैं ऐसा नौबत आने ही नहीं दूंगा। इसलिए कि मैं दस साल से मुआयना कर चुका हूँ, कर भी रहा हूँ और उसका मास्टर प्लान बना लिया हूँ कि कहाँ और कैसे इनको रोजगार देना है। और मैं अगर एक साल में रोजगार नहीं दूंगा, हमसे आरटीआई मांग लीजिए आप, मैं सूची उपलब्ध करा दूंगा। और आज आप ही के चैनल के माध्यम से हम यह संदेश पब्लिक के बीच पहुंचाना, पहुंचा रहे हैं, पहुंचाना चाहते हैं। और इसी चैनल के माध्यम से भी आप एक बार सर्वे कर लीजिएगा कि हाँ, ये दस हज़ार व्यक्ति में क्या सही में नहीं दिया है, उस दिन हम इस्तीफा दे देंगे।
उसके बाद आपका इस्तीफा हो जाएगा। अगर काम आप अच्छा करेंगे तो पब्लिक आपको खुद ही कहेगी कि नहीं आप काम करिए। तो लेकिन हमको ये बताइए कि जल जमाव की समस्या यहाँ बहुत बड़ी समस्या है, तो कम से कम जल जमाव की जो समस्या है उसको लेकर के आप लोगों ने, आपने काफ़ी आंदोलन किया और जिनके पास आपने आवेदन दिया उनको भी बताया कि इस तरह से किया जा सकता है।
जी जी जी। जी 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 जी। जी सर। जी जी जी। जी जी जी। जी जी जी।
ये विजन तो उनके पास ऑलरेडी है, लेकिन काम हुआ क्या?
जी जी। नहीं, आज तक नहीं हुआ, आज तक नहीं हुआ सर। आपके चैनल के माध्यम से भी और बहुत हम लड़ाई लड़े, बहुत लड़ाई लड़े, नगर निगम का घेराव भी किए, तालाबंदी भी किए, डीएम साहब के यहाँ भी गए, एसडीओ साहब से भी मिले, यहाँ के जनप्रतिनिधि सांसद जी से भी मिले, विधायक जी से भी मिले, सारा व्यक्ति आश्वासन दिए कि कर देंगे कर देंगे, लेकिन आज तक एक बूंद पानी हटाने का काम नहीं किया हुआ पूरे शहर में।
अच्छा, लेकिन एक तो बात और हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि आपने कहा कि रोजगार देंगे, आपने कहा कि शहर के विकास के लिए काम करेंगे, लेकिन वो खोलेंगे नहीं कि वो हम किस तरह से करने जा रहे हैं, किस तरह से रोजगार देने जा रहे हैं।
जी सर। जी जी जी। जी जी जी। जी जी जी। जी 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 जी।
प्रधानमंत्री ने भी कहा था कि हम रोजगार देंगे, बाद में उन्होंने कहा कि पकौड़ा बेचना भी रोजगार है, और आप भी कह देंगे कि ठीक है ये पकौड़ा बेचिए तो रोजगार हो गया, चलिए भीख ही मांग लीजिए वो भी रोजगार है, तो ये तो ठीक नहीं होगा ना, तो उसका विजन तो खोलना पड़ेगा।
जी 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 जी। जी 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 जी। जी जी जी। जी। नहीं, मैं इस तरह का रोजगार, जी जी जी, मैं इस तरह का रोजगार नहीं दूंगा।
जो आप बोल रहे हैं सर कि पकौड़ी बेचना और कोई चाय बेच रहे हैं वहाँ तो इस तरह का रोज़गार एक रोज़गार हो गया, मैं यह नहीं दूंगा। लेकिन जो मेरा विजन है वह मैं अभी फ्लैश नहीं करूँगा। लिखित में मैं ब्लैंक दे दूंगा, यही मेरा प्रमाण है, यही मेरा प्रमाण रहेगा। और अगर यहाँ फ्लैश कर देंगे तो दूसरे व्यक्ति ले लेंगे। सब एक से एक बाहुबली है।
तो लोग लोगों के मन में तो ये रहेगा ना कि आखिर क्या रोजगार देगा।
हाँ, रोज़गार उनको देंगे कि रोटी कपड़ा मकान हो जाएगा, अपने परिवार का भरण पोषण कर लेंगे, अच्छी तरह ज़िंदगी जी लेंगे,
सम्मानित जिंदगी जी।
सम्मानित ज़िंदगी जिएंगे। जी, सम्मानित ज़िंदगी जिएंगे।
अभी अच्छा ठीक है, अभी तक आपने कुछ लोगों को रोजगार दिया है, एक भी लोगों को?
जी जी जी
किस तरह का रोजगार दिया उन लोगों को? हम किसी का नाम नहीं जानना चाहते, लेकिन किस तरह का दिया?
जी जी जी। हमारे इस बीच में भी दस व्यक्ति ऐसे बैठे हुए हैं जिसको कुटीर उद्योग से संबंधित मैं रोज़गार दिया। कोई मसाला बना के सप्लाई कर रहे हैं, कोई आटा पैकिंग करके सप्लाई कर रहे हैं, कोई डेयरी खोले में दूध का व्यवसाय कर रहे हैं, किसी को मैं मुद्रा लोन दिला के दे के दिलवाया हूँ और उससे कुछ सहयोग करके।
चलिए ठीक है, लेकिन मनीष एक जो बात हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि ठीक है, आपको जनता ने वोट दे दिया, आप मेयर बन भी गए, लेकिन आपको उसी हिसाब से काम करना पड़ेगा जिस हिसाब से कानून कहता है।
जी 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 सर। जी जी जी
आपको उसी कर्मचारी से काम लेना पड़ेगा जो कर्मचारी की नियुक्ति वहाँ है, और वो लोग अगर सपोर्ट आपको नहीं करेंगे तो कैसे काम कराएंगे आप?
जी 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 जी। करेंगे, सपोर्ट करेंगे, निश्चित करेंगे। हमारे पास, हमारे साथ जनता है। अगर
तो जनता तो उन लोगों के साथ में ही है जो अब जीता हुआ था, तो जीत गया कैसे वो लोग?
नहीं है, उन लोगों के साथ जनता नहीं है, वह धन बल के साथ जीते हैं ना। इस समय इसलिए वो धन के साथ जीते हैं कि उस समय वार्ड पार्षद जी को वोट देने का हक था और उस समय खरीद बिक्री ज़्यादा होती थी।
आपने एक भरोसा भी दिलाया सबको कि एक रुपए मैं नहीं लूंगा, अगर जिस दिन रुपए का आरोप लगेगा मैं इस्तीफा दे दूंगा।
जी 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 सर।
लेकिन ये बताइए कि भ्रष्टाचार जो घुसखोरी है वो रुका हुआ है विभाग में?
नहीं, नहीं रुका हुआ है, नहीं हो पाएगा।
बिना घुसखोरी का काम हो पाएगा क्या? नहीं हो पाएगा तो फिर कैसे करेंगे आप?
जो घूस देने के लिए जानता है तो वह घूस लेने के लिए भी जानता है। तो जो खरीद फरोख्त किया पैसा दे के, तो इसी कारण इस तरह का समस्या वहाँ दूर नहीं हुआ। और जब हम निस्वार्थ, हम किसी को पैसा दिए तक नहीं और वह हमको सम्मानजनक वोट दे के, एक कीमती वोट जिसका कि करोड़ों रुपया भी कीमत कम है, अब वह हमको जिताए तो हम वहाँ कैसे कर सकते हैं?
लेकिन आप नहीं करेंगे ना, लेकिन जो कर्मचारी पैसा देकर के पोस्ट पे आए हैं तो उनको तो चाहिए ना,
नहीं करने देंगे हम, हम नहीं करने देंगे, करने ही नहीं देंगे हम, गलत करने ही नहीं देंगे।
उनको करने नहीं देंगे आप, वो तो काम, तो फिर वो काम करेगा नहीं,
एकदम करेगा, एकदम करेगा, एकदम मैं करवाऊंगा, निश्चित करवाऊंगा मैं।
करवा लेंगे आप। ये ये कौन सा तजुर्बा है आपकी जो करवा लेंगे उनसे?
अनुभव है, अनुभव है, अनुभव है।
अनुभव है आप? अच्छा ये बताइए, लोगों का जो प्रतिक्रिया आया, अभी आप लोगों ने अपने अपनी बातों को रखा था लोगों के बीच में, क्या उन लोगों का कहना हुआ, क्या सबका आशीर्वाद मिल रहा है आपको?
जी जी। हाँ, आशीर्वाद तो मिल रहा है। मैं बात रखा था, उसी बीच आप आ गए और इसी बीच में वो भी बोले कि हाँ हाँ ठीक है ठीक है।
और पर्दा की क्या बात, जब आप सामने में हाजिर हैं तो आप भी पूछ सकते हैं।
तो चुनाव लड़ना बिल्कुल तय है।
चुनाव लड़ना बिल्कुल तय है।
चलिए, ये युवा उम्मीदवार हैं मनी कुमार दास जी, और इनका कहना है कि इनका जो मुद्दा है और इन्होंने जो भरोसा लिया है जनता का कि आप जो मुद्दा इन्होंने दिया है जनता के बीच में, अगर उस पर भी खड़े नहीं उतरते हैं तो ये इनके हाथ में स्टाम्प पेपर है, इस पर लिख करके देंगे कि एक साल के अंदर अगर दस हज़ार लोगों को ये जॉब नहीं दिला पाते हैं तो ये अपने पद से इस्तीफा दे देंगे। इनका कहना है कि पूरा तजुर्बा है, ये निश्चित रूप से इन सबको जॉब देंगे और जो प्रॉब्लम है उसको ख़त्म करेंगे, घुसखोरी भी ख़त्म करेंगे। कई तरह की समस्या है, हालांकि कुछ चीज़ें बिल्कुल असंभव सा लगता है, लेकिन असंभव चीज़ को कभी कभी युवा ही संभव कर दिखाता है। हम कुछ और लोगों से बात कर लेते हैं। चचा, आप लोगों से बातचीत हुई कुमार दास की, आ, इन्होंने बहुत बातें कही, क्या अच्छा लगा आपको?
अच्छा ये लगा कि काम करने का जज़्बा तो है इनमें पहले से हम लोग देख रहे हैं और ये काम करेंगे अच्छा ऐसा भरोसा है।
तो इन्होंने कहा कि दस हजार लोगों को हम जॉब दे देंगे एक साल में, यकीन हो रहा है आपको?
प्रयास से क्या नहीं होता है। अगर ठान लें कि मन में ठान लें कि ये काम करना है तो होगा।
स्टाम्प पेपर लेकर के आपके सामने मौजूद है,
हाँ तो है स्टाम्प पेपर है तो देखिए कितना कर पाते हैं लोग। हंड्रेड परसेंट तो नहीं है कहा जा सकता है लेकिन कुछ तो करेंगे ही ऐसा नहीं है कि नहीं करेंगे ठीक है ना।
तो क्या आप लोगों ने आशीर्वाद दे दिया इनको खड़ा होने का?
हाँ, खड़ा होंगे नौजवान आदमी है काम करेंगे आशीर्वाद तो है ही।
आशीर्वाद आप लोगों ने दिया है।
हाँ एकदम आशीर्वाद है।
क्या नाम है आपका?
अक्षय लाल शर्मा।
अच्छा बताइए, मनी जिसे आप लोगों की बातचीत हो रही थी, क्या अच्छा लगा आप लोगों को?
जी। इनका सारा बात जो सुझाव था हमको बहुत अच्छा लगा। और हमको उम्मीद है कि ये व्यक्ति अगर मेयर बन के आती है चौबीस पूरा अथी पूर्णिया जिला में तो बहुत विकास करेगा।
यकीन हो रहा है आप?
हाँ एकदम यकीन हो रहा है।
तो आप लोगों ने कहा है कि आप,
हाँ हम लोग पूरा सपोर्ट है।
तो आप लोग बताइए कैसा लगा आप लोगों को?
बहुत अच्छा लगा। और हम इतना जानते हैं कि मनीष जी जो ज़मीन लेवल से जुड़े हुए आदमी हैं तो जो आदमी ज़मीन से जुड़ा हुआ है वो अब बहुत अच्छा काम करेंगे। हम लोग हाँ हम लोग इनको एक मैदान में उतार रहे हैं और हम लोग इसके साथ में हैं।
तो आप लोग इनको मैदान में उतारने का साथ में क्या क्या कहेंगे बताएंगे?
हाँ बिल्कुल हम लोग मनीष जी के साथ में क्योंकि ऐसे व्यक्ति तो हैं जिन्होंने कोई मेयर नहीं थे कोई वार्ड पार्षद नहीं थे फिर भी हमारे क्षेत्र के लिए बहुत ज़्यादा काम किए हैं। इतना ज़्यादा जैसे हमारे पानी जब जमाव का समस्या है वो अपने कोष से उसको दूर करने की कोशिश किया जबकि न कोई मेयर का न वार्ड पार्षद का वहाँ पर ये आया। और इसके अलावा आप बोले जैसे रोज़गार के बारे में तो हम जानते हैं कि हमारे विभागों में इतना ज़्यादा रिक्तियाँ हैं लोकल लेवल पर भी लेकिन वो कहाँ से नियुक्त हो जाता है कहाँ के लोग वहाँ नियुक्त हो जाते हैं हमें पता ही नहीं चल पाता ना वैकेंसी निकलती है ना युवा उसमें फॉर्म को फिलअप कर पाते हैं। तो बिल्कुल इन पर विश्वास है करेंगे।
तो इनको आना चाहिए मैदान में।
बिल्कुल आना चाहिए।
क्या इनको मैदान में आना चाहिए क्या?
एकदम आना चाहिए मनीष जी को। हम मनीष जी के लिए तो यही बोलेंगे जहाँ तक हम जानते हैं, काम किए हैं, काम करेंगे और काम के माध्यम से पूर्णिया नगर निगम का नाम करेंगे।
अच्छा, ये आपको यकीन लग रहा है।
Yes।
क्या आप लोग कुछ कहना चाहेंगे इसके बारे में?
नौजवान है एक मौका इनको मिलना चाहिए। हम लोग इसके साथ हैं नौजवान है मौका मिलना चाहिए काम करने का।
मौका मिलना चाहिए इनको, तो मौका तो आप ही लोग ना देंगे।
युवा मौका मिलना चाहिए। हाँ हम लोग साथ हैं इनका।
क्या मौका दे रहे हैं आप?
हाँ हम मौका दे रहे हैं।
मौका दे रहे हैं इस बार।
हाँ।
आपके इन लोग इनकी जो बातें हैं आप लोग को पसंद आ रही हैं?
पसंद आ रही है इनमें हिम्मत है कि हम कुछ करके दिखाएँगे।
चलिए, इनमें हिम्मत है, कुछ करके दिखाएंगे। कुछ और लोगों से बातें करते हैं, उसके बाद हम अपनी बात को ख़त्म करेंगे। अच्छा, आप लोग कहिए, आप लोग तो इस शहर के जाने पहचाने लोग हैं, कहिए क्या कहेंगे मनीष जी की बातें आप लोगों ने आप लोगों ने सुनी अभी, कैसा लगा?
मनी जी तो सही में बातों से लगता है कि पूर्णिया का मनी निकले। सच्चाई में यहाँ का जितने समस्या हम देख रहे हैं, जल जमाव एक नंबर में है, या गड्ढा जो भी है, या जो भी डीएम हो, उससे बड़ा बड़ा पदाधिकारी जो हम जैसे जनता का सेवक हैं, वह जो अत्याचार जनता पे कर रहे हैं, जैसे भ्रष्टाचार के नाम पे, अगर यह मनी के रूप में आके पूर्णिया को राहत दिलाते हैं तो इससे बड़ी खुशी की बात और जनता।
इनकी बातों से यकीन लगा?
हाँ, हमको तो इनकी बातों पे विश्वास आ रही है कि ऐसे व्यक्ति को पूर्णिया में आना चाहिए और मनी के रूप में सबका समाधान, सब चीज़ का
स्टाम्प पेपर लेके जो घूम रहे हैं तो क्या लग रहा है ये?
वो तो अपना अनुभव की बात बता रहे हैं कि मुझे अनुभव है कि मैं रोजगार दिला सकता हूँ, मुझे टेक्निकल है कि मैं जल जमाव की समस्या को दूर कर सकता हूँ, मुझे इतना ज्ञान है। वो बता रहे हैं कि मैं इस सारे समस्या का समाधान कर सकता हूँ। इसलिए हम लोगों का सहमति उनके साथ रहेंगे।
आप लोग चाहते हैं कि वो मैदान में आ जाए,
ऐसे व्यक्ति को आना ही चाहिए, बनना ही चाहिए।
क्या आना ही चाहिए इन लोगों को?
बिल बिल्कुल आना चाहिए बिल्कुल आना चाहिए।
मनीष जी को आना चाहिए मैदान में। क्या क्या कहेंगे आप?
मौका तो मिलना ही चाहिए।
मौका तो मिलना ही चाहिए, तो मौका तो आप ही लोग ना देंगे।
निश्चित रूप से जनता के द्वारा जब चुना जाना है तो जनता ही मौका देगी।
निश्चित रूप से तैयार हैं आप लोग। निश्चित रूपेण जो बातें हुई हैं उसमें ये बातें खुल करके सामने आई कि यहाँ के लोगों का कहना है, जो खासतौर से इस बैठक में अभी मौजूद हैं, उन लोगों का कहना है कि मनी कुमार का जो विज़न है वो साफ है और उस पर अगर काम किया जा सकता है तो निश्चित रूपेण नगर निगम का डेवलप हो पाएगा, विकास हो पाएगा। क्योंकि इन लोगों से जो इनका अनुभव शेयर किया गया है, इन लोगों को लग रहा है कि मनी के पास जो ऊर्जा है, जो तर्क है, वो निश्चित रूपेण काम के लिए बिल्कुल सूटेबल है। इसीलिए यहाँ के अधिकांश लोगों का ये कहना हुआ कि मनी कुमार को मैदान में आना चाहिए, वे लोग उनके साथ हैं। कोशी आलोक के लिए सुमित के साथ मैं संजय कुमार।